Write a python script that traverses through an input string and prints its character in different lines, two character per lines ये question सुमिता अलोरा क्लास 11 के string manipulation का type E का question number 1 है तो चलिए वीडियो शुरू करें तो question number 1 कह रहा है Write a python script that traverses through an input string and print its character in different line to character per line मालब कहने का कि हमको कोई string input कराना यूजर से ठीक है फिर input का रानिग बात क्या करना है traverse करना है हर एक string के value पर ठीक है letters पर उस पर work करना है क्या work करना है दो-दो character मालब दो-दो letter में print हो मालब जिनने भी line में दो-दो लेटर फिर दूसरे line में दो फिर तीसरे line में दो वह ऐसे करेंगे ठीक हो यहां पर condition और है कि letter है वह मालब की जो word है string है वह even number का होना चाहिए मालब उसमें even number के लिटर थोने चाहिए अगर और नबर यहां तो वो प्रेंट नहीं होगा ठीक तो आई जाल ले थी इसका एंसर एंसर आपको इस्क्रीन पर दिखराऊगा सबसे बढ़ी है यह नाम का एक वारियेवल है आप किसी भी नाम का वारिये ले सकते हैं उसमें आप सबसे बढ़ी इंपूट फंक्शन लग अगर माली जी कोई वैल्य इंपूट हुआ है ठीक है तो सबसे पहले अगर माली जी कोई वैल्य इंपूट हुआ है तो उसका लेंथ निकलेगा एव से ठीक है लेंथ निकलेगा प्लस वन भी हो जाएगा ठीक है फॉर रेंज में आप देख रहे होंगे फॉर आइन रेंज में वहाँ पे प्लस वन हो जाएगा ठीक है प्लस वन होने कबाद वो जीरो से चलेगा लोग ठीक है जीरो से लेकर क पहले 0 थिया थीक है तो यहां पर आजाएगा माईनस टू ठीक है और यहां पर एक के और आजाएगा ॉटू ड़ के बाद इस रीड में Loch से स्काट हो रहा फिर वैसे हर वार दो दो लेटर ब्रेंटों यहां से चलता है थेक है तो simply वो हर बात दो-दो लेटर को प्रेंट करेगा पर लाइन में उम्मिद करता आपको समझ भाया होगा आप से मिलते हैं अगले वीडियो में